आप सबका कार्जकरम सत्य असत्य और अर्द सत्य में फिर से स्वागत है कार्जकरम के पांच में अंक में मैं बात करूंगा हैदराबाद में हुए उन तमाम रेप के आरोपियों का पुलिस द्वारा किया गया काउंटर दोस्तों कल एक बेहत देश में संसनी घटना को अंजाम हुआ जब ये खबर आई कि सुबह ठीक साड़े छे बजे वो हैदराबाद की डॉक्टर जिसके बलातकार के बाद उसे जला कर कतल कर दिया गया था उनके चारो आरोपियों की पुलिस के द्वारा इंकाउंटर में हत्या हो गई यह एक तरफ पूरा देश जहां उस बलातकार के आरोपि को डंड और सजा देने के लिए पूरा बेहताब था पूरे देश में आउट रेज का माहौल था और उसके बरक्स जब यह खबर आई कि उन चारो आरोपियों का हैदराबाद पुलिस ने इंकाउंटर में मार गिराया तो यह घटना अपने आप में वेहत लो महरशक थी लोगों को यह पता चला कि कातिल को जो है तुरत सजा दे दी गई उसके साथ एक कंदारू जश्टिस हो गया लेकिन आप पूरे इस मामले पर गौर करें तो यह ठीक है कि बलातकार के आरोपि को पुलिस के द्वारा इंकाउंटर में तुरत हत्या हो गई अधने था कोट के द्वारा नयायाले के द्वारा चाहे कितने भी फास्ट्रेक कोट बनाए जाए बलतकार के आरोपियों को सजा देने में 5-6 साल लग जाते हैं और इसकी सबसे बड़ी मिसाल दिल्ली की वह निर्भया कांड थी जिनके आरोपियों को अभी तक सजाय मौत नहीं दी जा सकी है ऐसे में हैदराबाद की इस घटना के बाद और यह बताते चले कि हैदराबाद के ठीक बात ठीक वैसे ही घटना नाओं में एक अंजाम दिया गया और ऐसे में जब हैधराबाद में ये जब पता चला कि पुलिस ने उनके जो आरोपी थे वो सुबा जब उस महिला के पर्स मोबाईल की तस्दीग कराने ले जाया गया तो वहाँ पे उन आरोपियों ने मौके का फाइदा दे करके पुलिस के हतियार ले करके और पुलिस पर ह और बात में पुलिस ने उन्हें माल गिराया दोस्तों इस घटना के बाद बहुत बड़े सवाल उभरते हैं यह ठीक है कि हैधराबार्द के उस डॉक्टर के साथ की गई बसलूकी, बलातकार और उसे फिल जला कर किया गया कतल एक बेहत संसरिक है, एक बेहत दर्दनाद और बिल्कुल रोमटे खड़े कर देने वाली घटना थी और पूरे देश में एक गमो गुसे का इधार किया जा रहा था एक ऐसा बिवर्थ कांड किया गया था जिससे सब लोग बेहत परिशान थे जिससे लोग बेहत खौफ जड़ा थे और देश में नारी सुरच्छा के सवाल को ले करके फिर से एक बड़ा विमर्स चल रहा था क्या ये ऐसा हो सकता है कि वह पुलिस जो अब तक देश में न जाने कितने कठित काउंटर को अंजाम दे चुकी है कठित कई पुलिस इंकाउंटर में हत्या के नमूने और एकजामपल जो है हमारे सामने आ चुके हैं जारतर में ये पाया गया कि पुलिस ने या तो अपनी वैक्तिकत रंजीस में या अपने गुस्से को संतुलन में नहीं बेना बिठा पाने में या फिर कोट के तमाम चक्कर और सबूतों को सत्यापित करने की आपाधापी से बजने के लिए अपराधियों को काउंटर में हत्या कर देती है जो कानुनी रूप से और मानवाधिकार रूप से बेहत गलत है क्या ऐसे में हैदराबाद की या घटना जिसका कई लोगों ने स्वागत किया है और समाज के तमाम छेत्रों में इस पर जो है एक तरह से खुशी का इजहार किया गया है परन्तु दूसरा जो सबसे बड़ा सवाल जो उभर कराता है कि ये कातिल कौन थे ये बरातकारी कौन थे वह कोई बहुत बड़े समाज के रसुख वाले व्यक्ति नहीं थे ये सब 19, 20 और 21 के टीनेजर और नौजवान उस प्रष्ट भूमी के लोग थे या तो जिनकी पूरी पढ़ाई नहीं हुई या वो अच्छे परिवार के संसकार नहीं पा सके या उनका ऐसा सोशल अब्रिंगिंग और उनकी फैमिली अब्रिंगिंग इस तरीके की नहीं थी या उनमें एक तरह से कहीं ने कहीं ना समझी थी या कहीं ने कहीं उनमें एक अपराद का एक ऐसा इस्टेंट था जिसके जरिया उन्होंने सबसे पहले बरातकार किया और फिर उस बात उस महिला डॉक्टर को मौत के घाट उतारा और फिर उससे जला दिया कहीं ने कहीं उन बन चुके थे या उन्हें कोई ऐसे उनके पीछे कोई ताकत थी जो हो सकता है उन्हें किसी बदले की भावना से उनका ईूटिलाइज की हो उनका यूज की हो यह जिस भी वजह से एक आक्रोस में एक सजा के भैसे उन्होंने उस पीड़ता की जो हत्या की जला कर उसे जो मार डाला है क्या वो सच्मुस समाच के सबसे संगीन अपरादि आ यह क्या वो समाच के वैसे रसूक वाले व्यत्ती है जो देश में करोणों अर्बों के घुटाले करते हैं क्या वammen efficiency करते हैं जिस अपराद की वजह से नजाने कितने लोगों को हत्या कर लेनी पड़ती है कितने लोगों को आत्म हत्या कर लेनी पड़ती है या कितने लोगों को मरने के लिए मजबूर होना पड़ता है दोस्तों इस तरीके की घटना है हमारे समाज में और देश में काफी घटती है जब कोई गलत निर्माण हो और पैसे लेके फरार हो जाता है और उस स्कीम में इंवेस्टमेंट करने वाले लोग जिनकी पूरी जिंदगी लुड़ जाती है पूरी रकम जो है उनकी पूरी कमाई लुड़ जाती है और वो आत्म हत्या पर मजबूर हो जाते हैं ऐसी कितनी घटनाई देश में घटती है Non-banking company, financial company, housing finance, उसमें निवेश करने वाले लोग ठगे जाते हैं और उसका निवेशक रातो रात फरार हो जाता है, विरेस गवन कर लेता है या भूमिगत हो जाता है और उस वज़े से उसके नजारिक कितने निवेशक आत्म हत्या करते हैं, मर में पर मजबूर हो जाते हैं यह कुछ ऐसे अपराधी जो दुरगटनाओं को अंजाम देते हैं जिनकी गल्टी से जिनकी जान बूज करके कि यह गल्टी से कितने लोगों की एक तरह से मौत हो जाती है क्या कानून उन्हें वो सजा दे पाता है जो सजा इन बलतकार के join opini नहीं है यहां को जो है मैंसिक और इनका अचारितरिक सुधार करने के लिए काम नहीं किया गया और वो एक तरह से उनके खिलाब कोड जो है कड़ी से कड़ी सजा देता है और सजा एक दे भी के उनम इसे हमें कोई आपत्ती नहीं है लेकिन आपत्ती इस बात की है कि जिस तरीके के अपराद करने वाले लोग जारतर्द लोग जो अरपड़ होते हैं कम पढ़े लिखे होते हैं जिनकी सोशल और हु और इस तरीके के घटनाओं को और इस तरीके के अपराद को और इस तरीके के वारदात को जन्म देते हैं और नयायाले में इसके लिए वो सजा का प्रावधान होता है यह ठीक है कि इस तरीके के सजा देने में भी कानून की लंबी प्रक्रिया चलती है और चार साल से लेकर के 12 साल और 15 साल तक लग गए हैं ऐसे कई बालातकार के आरोपी हैं जिन्होंने 15-15 साल के बाद सजा पाही है परंतु अभी अभी जो ये हैधराबाद में घटना हुई ये ठीक है कि पुलिस ने अभी ततकाल रोबिन हुट का एक तरह से तगमा पा लिया पुलिस ने एक तरह से कई लोगों की वहवाई लेली लेकिन पुलिस का चरित्र भी खुद जो है वह दमन और अत्याचार करने वाला होता है पुलिस खुद भी एक वैद अपराधी के रूप में अपने आपको साबित करती है पुलिस खुद भी जो है वो कानून का सबसे बड़ी वालोलेटर ह होती है पुलिस खुद भी कई मामलों में बरातकार की भी आरोपी पाई गई है तो ऐसे में हैदराबाद की पुलिस के दवारा यह किया गया कंगारू जश्टिस कई सवालों को जर्व देता है यह ठीक है कि बरातकार की इतनी बड़ी विभर्स और लोम हर्स घटना को पहुंची है परन्तु सवाल यह है कि इस तरीके के अपराद करने वाले लोग जो बिलकुल लोवर प्रिष्ट भूमी से होते हैं सामाजिक प्रिष्ट भूमी से होते हैं उनके लिए तो कड़ी से कड़ी सजा होती है आखड़े बताते हैं कि जो सजाय मौत दी जाती है उन मारे समाज का बड़ा आपरादी है करोडों अर्गों का भरष्ट आचार करता है जो ऐसे ऐसे घटनाओं हो अनजां देता है चाहे वू असलि दवा बेस्त के कितने ही वहों कर जीवन खराब करता है जाया दवा में और उनके लीवर को जला करके खाने की भी एक तरह से हमने घटना सुनी है आज तक उसके अपरादी को सजाए मौत नहीं दिया सकी है सवाल ये नहीं है कि जो घटनाएं जो हैं रिपोर्ट होती है मिडिया की सूखियां बनती है ये लोगों के नजरों के से बुजरती है सवाल ऐसे है कि कई सारी घटनाएं कई सारे अपराद जो समाज में घटित होती है और हम लोगों को बदा तक नहीं चलता उन घटनाओं को दबा दिया जाता है पुलिस के मिली बजग से समाज के मिली बजग से, समाज के रसूख से और उनका वारा नयारा कर दिया जाता है तो हमारा समाज अपराद मुक्त हो, हमारा समाज समस्दारी, सिक्षित, ग्यान, संसकार से परिपुन हो जिसमें सब लोगों के लिए आदर हो, जिसमें गरीबों के लिए आदर हो जिसमें तिरस्कृत, मानसिक और विकलांग और एक तरसे विक्षप्त बैक्तियों के लिए आदर का भाव हो ऐसे में कहीं न कहीं वह बैक्ति जो किन वजहों से और किस अपराधिक मनोविज्ञान से उस अपराध को अंजाम देता है कहीं न कहीं ये वक्त आ गया है कि पूरा समाज उस पर एक गंभीर विचार मंधन करें, पूरा देश और उसकी कारूनी प्रिक्रिया और ये क्रिमिनल जुरिस्प्रोडेंस सिस्टम और ये पूरा हमारा जो अपराध मनोविज्ञान और अपराध विज्ञान फॉरेंसिक नेयाले की जो है लंबी प्रक्रिया चले चुकि हमें यह देखना पड़ेगा कि समाज का असल अपराजी कौन है समाज का वास्तुविक अपराजी कौन है और बलातकार अपने आप में ही हमारे देश की एक बहुत बड़ी समाज विज्ञानी समस्या हो गई है जिसके एक नही अनेकानेक पहलों है और उन सारे पहलों पर जब तक हम इमानदारी से बिलकुल निस्पक्षिता के साथ और बिलकुल सत्यता के साथ और वस्तुनिश्टिता के साथ जब तक हम मंतन नहीं करेंगे तब तक हम इसको जो है फंडमेंटली जो है दूर नहीं कर पाएंगे और इ इस मुद्दे पर आपके सामने विजारार्त रखे जाते हैं और इसको हम फिर से जो है हम किसी और विशेर के साथ आपके सामने हम फिर प्रस्तुत होंगे तब तक के लिए नमस्कार, सब्बाखेर, जैहिन, गुडबाई